वर्क्षि IT No. 31 आपकी इंग्लिश की वर्क्षि नम्बर 31 विहाइव की पोयम रेन आं टर रूफ पर पेस्ट है वागे दे हुबर इस पोयम में जो हुबर युबर रेत थैppen मेलेन्खली डरक्णिज क्रहिए है उसको बहुत ज़्यदा मैलेनीय मतलब इसको सच गजदा भजाएं गया है। उसकी सदनीस हैं वह रिम, रिम समय के रूप में, थार्ती पर गिरती है। अग्मिन देडियन है। प्रेड़ से कहां रेटा हुआ है। और अग्मिन भीडेह लेटा है। यह अजिक भीडेन में पेड़ीटा है। किसकी आवाज सुन रहा है soft rain over head जो पर बारिश गिर रही है उसकी आवाज सुन रहा है और जो भी tinkle tinkle भी sound को represent करता है shingers जो टाल्ज लगी है चत पर उस पे जो भी tinkle गिर रहा है जो भी आवाज गिर रहा है उसकी उसके दिल में एक एको हो रही है, एक साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, इसको एक प्रतिध्वनी सुनारी दे रही है अपने दिल में, और बहुत सरी ड्रीमी फ्रेंसी में वो खो जाता है, और त्री कलेक्शन का मतलब होते हैं, बहुत सरी यादे, एर थ्रेड इंटु वूफ, बहुत सरी बुल लेता है, as I listen to the Petra, वो पोईट कहता है, जब मैं सुनता हूँ, पैटर को, of the rain upon the roof, पारिश की जो आवाज है, उसको जब मैं चछतकियों पर सुनता हूँ, Now in memory comes my mother, अब मेरी यादों मेरी माँ आ जाती है, she used in the years ago, जो बहुत साल पहले वो करती थी, she to regard the darling dreamers, darling dreamers किसको बोला है, बच्चों को बोला है, जो बच्चे हैं, उन्हें जब सो रहे होते थे तो माँ उनके पास आती थी, और उन्हें प्यार करती थी, और उन्हें प्यार लुक है, लुक फुल अफ लुव, वो मुझे आज़ी याद है, और मैं सुनता हूं, इस रिफ्रें को रिफ्रें का मततब होता है, जो बार बार चीज रिपीट हो रहे है, क्या रिपीट हो रहे है, साउ handful of the rain, जो पैटर साउंड वार बार बार रिपीठ हो रहा है, विच तो यहां पर यह पोएम आपकी एक्स्प्रेशन हो जाती है उसके बाद इस पोएम पर बेज़ आपको कुछ कुछे हैं पोएट का नाम है कॉट्स किने पोएम का नहीं है Rain on the Roof अब इस पोएम में इसकी राइमिंग स्कीम भी हम एक बार देख लेते हैं जो पोएम की राइमिंग स्कीम क्या होती जो पहला वर्ड है इस लाइन का लास वर्ड है इस होवर इसको हम A माल लेते हैं स्फेर्स और होवर की आवास नहीं मिलती है साउंड सेम है तो इसको हम B बोल देते हैं ऐसी पहला वर्ड है पिलो इसको हम A मोल देते हैं फिर इधर बेड है इसको हम B बोल देते हैं पैटर को हम C बोल देते हैं बेड और ओवरेड का साउंड सेम है तो इसको बी बोल देते हैं तो रामिंग स्कीम मनती है A B C B A B C B इस पोएम की क्या है राइमिंग स्कीम है अब इसके बाद हमारा पहला question is the sound of the raindrops brought back to the poet जब पोएट है जब raindrops की आवाज को सुनता है जब रेंड्रॉप की आवाज को सुनता है तो उसको क्या याद आता है उसे memories of the rain on the roof याद आती है memories of the past आपनी past की रियादे उसको याद आती है अपनी mother उसको याद आती है पर question number two है आपको rhyme scheme बतानी है rhyme scheme अभी हमने देखी थी a b c b जहां पर होगा वो rhyme scheme होगी है अपर देखिए sing है इसको a मान लिया loud को b मान लिया flat को c मान लिया proud और loud की आवाज है तो फिर से b हो गया close a हो गया dream b हो गया hall c हो गया dream और gleam की आवाज है तो b हो गया तो a b c b a b c b यानि की option number जो d है यह हमारा answer है personification एक literary device होते है जिस पर कोई non living कोई निर्जी वस्तू को भी हम इंसान के रूप में बताते हैं human treat बताते हैं जैसे कि जो sun है वो smile dead does सुरज हमें देखकर muskura है तो सुरज तो नहीं muskura आता लेकिन फिर भी हम इसको ऐसा बोल रहे हैं तो इस literary device को personification बोलते हैं हिंदी में से मानवे करणा लंकार बोलते हैं अब इस extract में से personification का जो example है वो आपको choose करना है तो इसका example है जो अंदेरा है वो उदास नहीं हो सकता तो डाकनेश को मैलनकली बोला है तो यह personification का example है फॉर्थ कोश्चन में होवर होवर वर्ड का मीनिंग क्या होता है होवर का मतब होते हैं आपर तैरते हुए बादल फ्रोटिंग क्लाउड्स फिफ्फ है मदर लुक्स अटिम जो की मा है जो पोईट की तरफ कैसे देखती है वो बहुत ही प्यार से देखती है बहुत ही गुसर से देखती है अंग्रिली देखती है फॉंदी देखती है फॉंदी मीस बहुत प्यार से देखती है बहुत ध्या